सुप्रभात बच्चों, कैसे हो आप सब? अच्छे हो? मैम भी अच्छी है। तो आज दिनांक क्या है? आज दिनांक है 18 अप्रैल 2023। अच्छा बच्चों, ये बताओ हमारे भारत में कौन कौन से त्योहार मनाए जाते हैं? रक्षाबंधन, होली, दशहरा, बहुत बढ़िया। और आलोक क्या बता रहा है? दिवाली, बहुत बढ़िया। दिवाली में हम करते क्या हैं? क्या करते हैं? घरों की सफाई करते हैं और रंगाई करते हैं, और क्या करते हैं? घरों को सजाते हैं और मिठाई भी खाते हो। बहुत बढ़िया। तो आज हम सब मिलकर अलंकार का अध्ययन करेंगे। ओके, अलंकार होता क्या है? अलंकार जिस तरीके से हम लोग दिवाली में क्या करते हैं, लाइट, मोमबत्ती, है ना, और दिए का प्रयोग करते हैं घर को सजाने के लिए, वैसे ही कवि क्या करते हैं, अपने काव्य की शोभा बढ़ाने के लिए अलंकार का प्रयोग करते हैं। ओके, तो अलंकार की परिभाषा क्या हो गई? अलंकार की परिभाषा है काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को अलंकार कहते हैं। मतलब जो शब्द काव्य में चमत्कार उत्पन्न कर देते हैं, काव्य की शोभा बढ़ जाती है, हमको पढ़ने में अच्छा लगता है, उन्हीं शब्दों को हम क्या कहते हैं? अलंकार कहते हैं। तो चलो इस बात को लिख देते हैं हम लोग, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले, ओके, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को क्या कहते हैं हम लोग? अलंकार कहते हैं। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को हम लोग अलंकार कहते हैं। ओके बच्चों, तो आप लोग को अलंकार समझ में आ गया ना कि अलंकार किसे कहते हैं, है ना। इसको कवि किस लिए प्रयोग करते हैं? अपनी कविता को सजाने के लिए, जिससे कि पाठक को पढ़ के आनंद आए, है ना, पढ़ने के बाद उसे अच्छा लगे, है ना। तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को ही हम अलंकार कहते हैं। अब हम लोग जानेंगे अलंकार के भेद, है ना। तो अलंकार के भेद कितने होते हैं? अलंकार के भेद, अलंकार के भेद होते हैं 3। ओके, अलंकार के कितने भेद होते हैं? 3। शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभयालंकार। उभयालंकार। अब हम जानेंगे कि शब्दालंकार कहते किसे हैं। जहाँ पर शब्दों के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ शब्दालंकार होता है। क्या बताया मैंने? जहाँ पर शब्दों के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न हो वहाँ शब्दालंकार होता है। ओके, अर्थालंकार। तो शब्दालंकार के अंतर्गत आते कौन कौन से हैं, इन अलंकारों को हम जान लेते हैं। शब्दालंकार के अंतर्गत आते हैं अनुप्रास, यमक, श्लेष, वक्रोक्ति, विपसा। ओके, अब हम लोग जानेंगे अर्थालंकार। ओके, अर्थालंकार किसे कहते हैं? जहां पर अर्थ के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है, वहां हमें शब्द से चमत्कार नहीं मिलता, वहां पे हमें अर्थ लगाना पड़ता है। ओके, तो जहां पर हम अर्थ के कारण चमत्कार पाते हैं काव्य में, वहां अर्थालंकार होता है। ओके, तो अर्थालंकार के अंतर्गत कौन कौन से अलंकार आते हैं, इनको हम जानते हैं। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, भ्रांतिमान, मानवीकरण, उदाहरण अलंकार। ये सारे अलंकार जो हैं अर्थ अलंकार में आते हैं। ओके, और उभय अलंकार में कौन से अलंकार आते हैं? समसृष्टि और संकर। ओके, सम सृष्टि और संकर, है ना। तो ये जो है ये उभय अलंकार के भेद होते हैं। तो चलो बच्चों एक बार फिर से हम देख लेते हैं अलंकार कहते किसे हैं। काव्य की शोभा बढ़ाने वाले तत्वों को हम अलंकार कहते हैं, है ना। अलंकार के भेद कितने होते हैं? अलंकार के भेद होते हैं तीन: शब्दालंकार, अर्थालंकार, उभयालंकार। शब्दालंकार क्या होता है? जहाँ पर शब्दों के कारण काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है वहाँ शब्दालंकार होता है। ओके, और जहाँ पर अर्थ के कारण शब्द से हमें चमत्कार नहीं मिलेगा वहाँ पे हमें अर्थ लगाना पड़ेगा। ओके, तो जहाँ पर अर्थ के कारण चमत्कार उत्पन्न होता है वहाँ अर्थालंकार होता है। उभयालंकार क्या होता है? जहाँ पर शब्द और अर्थ दोनों के योग से काव्य में चमत्कार उत्पन्न होता है वहाँ उभयालंकार होता है। ओके बच्चों, ऑल क्लियर? तो नेक्स्ट हम आगे की चीज़ें कल देखेंगे।